Welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं फुल फॉर्म ऑफ IAS। तो IAS आप लोगों ने सुना होगा, कलेक्टर सुना होगा, है ना। इस तरीके के नाम आप लोगों ने काफ़ी सुने होंगे अपने पेरेंट्स से कि बड़े होके बेटा तू IAS बनना, कलेक्टर बनना, अधिकारी बनना, IAS अधिकारी, मतलब क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होती है इसकी। अगर आप लोगों को पता है तो वीडियो पॉज करके कमेंट बॉक्स में बताइए। और देखते हैं फुल फॉर्म ऑफ IAS। तो IAS Indian administrative service, ये होती है IAS की full form Indian administrative service. और इस एग्ज़ाम को जो एक बॉडी कंडक्ट करती है वो करती है यूपीएससी। यूपीएससी की फुल फॉर्म अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। और IAS के जैसी ही एक और सर्विस होती है आईपीएस। और IAS, IAS या फिर IAS ऑफिसर कौन होते हैं, वो होते हैं डीएम, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिनको कलेक्टर भी कहते हैं। एक ज़िले के जो टॉप मोस्ट ऑफिशियल होते हैं, सबसे बड़े अधिकारी होते हैं, वो होते हैं IAS ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर या फिर district administrator, district magistrate, DM IAS officer ही होते हैं। तो आई IAS की फुल फॉर्म है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। यूपीएससी इनका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है और बाकी सारी सर्विस IAS, IPS, IRS, IFS, बहुत सारी सर्विसेज इस एग्ज़ाम यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम से, ICS, UPSC civil service exam से भर्तियाँ की जाती हैं। अगर आप लोगों को पता था तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता था तो आज आपको एक नई इन्फॉर्मेशन मिल गई है। और यूपीएससी और आईपीएस की फुल फॉर्म अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए और लाइक करिए वीडियो को। Thank you.